बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक जो असल में पिछले ही टॉपिक की कंटिन्यूएशन है। बहुत से बच्चों ने ये रिक्वेस्ट की थी कि पिछले टॉपिक के अंदर जो है थोड़ा सा ज़्यादा मैथमेटिकल था, थोड़ा सा ज़्यादा लॉजिकल भी था, थोड़ा सा टेक्निकल था, तो इसलिए उसको अगर रिवाइज़ करवा दें तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो अव्वल तो ये कि आप कोशिश किया करें कि अगर आपको कोई चीज़ मुश्किल लगे ना तो उसको दूसरी तीसरी दफ़ा कर लिया करें, वीडियो को बार बार देख लिया करें। अगर मैं एक दफ़ा देखने से तो ज़रूरी नहीं है कि चीज़ समझ में आए, तो उसको दूसरी तीसरी दफ़ा देखना पड़ता है। हमें भी बाज़ दफ़ा जब किताब पढ़ते हैं तो तीन चार दफ़ा उस टॉपिक को पढ़ना पड़ता है, फिर कहीं जाके आता है समझ में। तो ये एक बड़ी नेचुरल सी चीज़ है, हिम्मत नहीं हारा करें। बहरहाल आप लोगों की सहूलत के लिए मैं दोबारा से ये एक्सप्लेन कर रहा हूँ टॉपिक, और इसमें मैंने बड़ी चेंजेस की हैं, काफ़ी ज़्यादा स्लाइड्स को मज़ीद आसान बना दिया, एग्जाम्पल्स को आसान बना दिया है, और को, कोशिश की है कि Pumping Lemma आपको बहुत आसानी से जो है ना अब आ, समझ में आ जाए। वर्जन वन और वर्जन टू के अंदर आपको फ़र्क समझ में आ जाए, और जो एग्जांपल्स मैंने आपको कहा था खुद बुक से कर लीजिएगा, और असल में मैंने आ, करवा भी दी थी तो वो भी मैंने रिपीट करा दी हैं, ठीक है। वो आसान वाली छोड़ दी है, बाकी मैंने रिपीट करा दी हैं और पूरा सोल्यूशन उनका मेंशन कर दिया है। एक एग्जांपल तो मैंने बुक के अलावा किसी और मेथड से भी सॉल्व करके बता दिया इन जनरल, ताकि आपके पास एक वैरायटी आ जाए, ठीक है ना। असल में ये जो सब्जेक्ट है इसके लिए आपका मैथमेटिकल बैकग्राउंड काफ़ी मजबूत होना ज़रूरी है, इसीलिए इसका प्री रिक्विजिट होता है डिस्क्रीट मैथ्स। तो अगर डिस्क्रीट मैथ्स में कमज़ोरी रही है तो इस सब्जेक्ट में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन बहरहाल उस चीज़ को देखते हुए हमें अपनी चीज़ों को तो छोड़ना नहीं है, हमें तो आगे बढ़ना है। तो let's start. <clears throat> हम पढ़ रहे हैं, हमारे कोर्स का नाम ही है formal languages and theory theory of formal languages और ऑटोमेटा, ठीक है ना। तो Formal Languages में हमें पता है कि by when we say language it means a set, और सेट फाइनाइट भी हो सकता है और इन्फिनिट भी हो सकता है, ठीक है। अगर वो सेट फाइनाइट है तो फाइनाइट का मतलब ये उसके नंबर ऑफ वर्ड्स फाइनाइट है, वो हमेशा रेगुलर लैंग्वेज होगी, यानी वो सेट हमेशा रेगुलर सेट होगा, उसको यानी उसकी रेगुलर एक्सप्रेशन बन सकेगी। उसकी वजह क्या है कि जितने के जितने वर्ड्स हैं वो, वो फाइनाइट हैं, चाहे वो एक लाख हैं, दो लाख हैं, पचास करोड़ हैं, उन सब के दरमियान में लगा दो plus this plus this plus this up to fifty crore या जो भी हैं, तो वो एक बहुत बड़ी सी रेगुलर एक्सप्रेशन बन जाएगी। लेकिन चूंकि रेगुलर एक्सप्रेशन उसकी बन सकती है, पॉसिबल है, तो that is in fact a regular language. अच्छा, दूसरी तरफ हमारे पास इन्फिनिट लैंग्वेजेस हैं जिसके अंदर नंबर ऑफ वर्ड्स इन्फिनिट होते हैं, ठीक है। हाँ, हर वर्ड या हर स्ट्रिंग की लेंथ फाइनाइट होती है, इस पर कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। तो अब उसके भी दो चीज़ें हैं, या तो उसका कोई रेगुलर एक्सप्रेशन के ज़रिए उसका पैटर्न बन सकेगा, या नहीं बन सकेगा। अगर बन सकेगा तो वो रेगुलर लैंग्वेज होगी, अगर नहीं बन सकेगा तो वो नॉन रेगुलर लैंग्वेज होगी। और जब हम कहते हैं रेगुलर एक्सप्रेशन तो it we also know that regular expression is equal to finite automata and finite automata is equal to transition graph, it's equal to NFA and NFA. तो रेगुलर जब हम क्या कहते हैं कि जी ये लैंग्वेज फाइनाइट है, यानी इस और सॉरी फाइनाइट लैंग्वेज रेगुलर है, तो इसका जहां ये मतलब होता है कि इसकी रेगुलर एक्सप्रेशन बन सकेगी, इसका ये मतलब भी होता है कि इसका ट्रांजिशन ग्राफ भी बन सकेगा, इसकी एनएफए भी बन सकेगा, इसका डीएफए भी बन सकेगा, एनएफए एमटी भी बन सकेगी। और जहां हम ये बात कर रहे हैं कि some infinite languages are regular, तो इसका मतलब ये होगा कि उन इनफाइनाइट लैंग्वेज का जैसा कि रेगुलर एक्सप्रेशन बन सकेगी, एफए भी बन सकेगा, ट्रांजिशन ग्राफ भी बन सकेगा, एनएफई और एनएफए और एनएफए एमटी भी बन सकेगा। और जब हम ये बात कर रहे हैं कि some non regular, some infinite languages और नॉन रेगुलर लैंग्वेजेस, तो उसका मतलब यह है कि ना उनकी रेगुलर एक्सप्रेशन बन सकेगी, ना ही उनकी जो है ट्रांजिशन ग्राफ, ना एफए, ना एनएफए, ना एनएफए एमटी, कुछ भी नहीं बन सकता उनका। ठीक है, अब आप इस चीज़ को देखेंगे तो अब आपको समझ में आ जाएगा कि नॉन रेगुलर लैंग्वेजेस होती क्या है। तो a non regular language can not be defined by regular expression, ठीक है, और in other words a language that cannot be defined by either of these five items, और वो ज़ाहिर बात है एक से नहीं होगा तो बाकियों से भी नहीं होगा, क्योंकि इन सब की पावर एक जैसी है, सारे बिल्कुल एक जैसे हैं, एक ही चीज़ को रिप्रेजेंट करने के दूसरे मेथड्स हैं। ठीक है, तो ये किसी के ज़रिए भी नहीं हो सकेगा। अब यह है कि हमें पता कैसे चलेगा कौन सी लैंग्वेज रेगुलर है और कौन सी नहीं। हमारे पास एक सेट ऑफ रेगुलर लैंग्वेजेस और इससे एक बहुत बड़ा सेट है जो इसके बाहर है, वो है नॉन रेगुलर लैंग्वेजेस का, जिसमें ये दो लैंग्वेजेस दी हुई हैं। ये लैंग्वेज इक्वल है ऑर्डर्ड, और ये लैंग्वेज है इवन पैलिंड्रोम्स की, और ये दरमियान में वो लैंग्वेज है जिसको आप रेगुलर एक्सप्रेशन के ज़रिए रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये रेगुलर एक्सप्रेशन नहीं है, हमने पहले बात की थी, regular expression is something else. अब हमें पता कैसे चलेगा कि कौन सी लैंग्वेज रेगुलर है और कौन सी नहीं है, ये किसका पैटर्न बन सकता है किसका नहीं बन सकता। तो बड़ा एक सिंपल सी हमारे पास एक अप्रोच है कि हम ये प्रूव अगर कर दें कि उसका डीएफए चूंकि नहीं बन सकता है, तो चूंकि डीएफए नहीं बन सकता है तो इसका मतलब रेगुलर एक्सप्रेशन भी नहीं बन सकती, क्योंकि अगर डीएफए बन सकता होता तो रेगुलर एक्सप्रेशन भी होती। But it is not very easy to prove. इसके लिए आपको ज़ाहिर बात है कुछ टेक्निकल होना पड़ता है, मैथमेटिकली बहुत साउंड होना पड़ता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा साउंड नहीं तो थोड़ी बहुत समझ तो मैथ्स की आपको होनी पड़ती है, प्रूफ से आपको थोड़ा सा लगाव होना चाहिए, ठीक है। तो of course this is not very easy to prove, but of course it's not impossible. Solution इसका क्या है, आपको पंपिंग लेमा को समझना। अगर आपने पंपिंग लेमा को समझ लिया आपका काम आसान हो गया।
अच्छा, The Pumping Lemma की तरफ जाने से पहले मैं बड़ी कुछ बुनियादी चीज़ें आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ, ठीक है, क्योंकि पिछले लेक्चर में मैं ये सपोज कर रहा था कि चूँकि कुछ मैथमेटिकल चीज़ें हमारी साउंड है तो हम आगे चलेंगे, लेकिन मैं ये डिस्क्रीट मैथ्स की कुछ चीज़ें, एक ये टॉपिक जो है ये थोड़ा सा रिपीट करा रहा हूँ आपको कि आपने पिछले सेमेस्टर में पढ़ा होगा कि what is the pigeon hole principle. तो pigeon hole principle states that if p items, uh, in this case these are pigeons, are put into h pigeon holes with p is greater than h, then at least one pigeon hole must contain more than one item. खुलासा यह है कि अगर आपके पास h pigeon holes हैं, in this case it's 9 जो डायग्राम के अंदर शो है, और आपके पास इस 9 से ज़्यादा पिजन्स हैं, p pigeons हैं, p is greater than h, in this case pigeons are 10, तो 10 पिजन्स को अगर आप 9 पिजन होल्स में जो है पुट करना चाहें और आपकी कोशिश ये हो कि हर पिजन को अलग-अलग होल के अंदर रखूं, कोई, अ, जो है ना खाली ना रहे, तो ये तो कंपलसरी है कि there is at least one pigeon hole that must contain one then, uh, more than one item. यानी ये भी हो सकता है आप पहले 5 के अंदर दो दो पिजन रख दें, एक के अंदर ही 5 को घुसेट दें, ठीक है। लेकिन अगर आप ये चाह रहे हैं कि हर दफ़ा मैं एक नया पिजन होल यूज़ करूं, तो ऑफ कोर्स आपको एक पिजन होल दो दफ़ा यूज़ करना पड़ेगा। और इन this case ये जो लास्ट वाला नाइन्थ वाला पिजन होल है, इसको आपने दो दफ़ा यूज़ किया है, ठीक है। अब इसी कॉन्सेप्ट को आप समझिएगा, ठीक है। अब सपोज करें ये पिजन होल्स जो हैं ये स्टेट्स हैं, और ये जो, अ, पिजन्स हैं, अ, कबूतर हैं, ये हमारे पास, अ, करेक्टर्स टू बी रेड है, ठीक है। इसी चीज़ को यहाँ लेके आगे आ जाए, नहीं बल्कि मैं इसी डायग्राम में पहले आपको बताता हूँ फिर आगे जाता हूँ कि अगर आपके पास एच नंबर ऑफ स्टेट्स हैं और आपके पास alphabets to be read more than H और एच है, और आप चाहते हैं कि हर दफ़ा आप किसी नई स्टेट पे जाएं, लेकिन आपके पास नंबर ऑफ करेक्टर्स जो हैं वो स्टेट्स के इक्वल या उनसे ग्रेटर देन है, तो आपको एक स्टेट पे दो दफ़ा आना पड़ेगा। यानी एक स्टेट पे आपको दो दफ़ा उस स्टेट को ट्रावर्स करना पड़ेगा। जिस तरह इस पिजन होल को लास्ट वाले को दो दफ़ा हमने ट्रावर्स किया है, ये एक करेक्टर रीड किया जी, ठीक है जी, इस स्टेट पे आ गए। हम कोशिश करेंगे किसी स्टेट को दो दफ़ा ना दोहराएं। हमने अगला करेक्टर रीड किया, हम यहाँ पे आ गए, अगला करेक्टर रीड किया, यहाँ पे आ गए, अगला रीड किया, यहाँ पे आ गए, अगला, फिर अगला, फिर अगला, फिर अगला, फिर अगला। अब हमें एक और करेक्टर जब मजीद रीड करना पड़ा तो हमें इन नौ में से किसी एक स्टेट को दोबारा से ट्रावर्स करना पड़ेगा क्योंकि मजीद स्टेट्स नहीं है। Number of characters to be read are equal to or more than the number of states to be traversed. अब आ जाए यहाँ पे, कॉन्सेप्ट मैं आपको समझा चुका हूँ पिजन होल का, ठीक है। तो if a finite automata has p number of states and we have to accept a string of length p minus 1, means if the length of the string to be accepted is less than the total number of states in a finite automata, then it is possible that we can traverse a new state after reading a new character. बिल्कुल इसी तरह जब number of pigeons are less than the number of pigeon holes, then it is quite possible that, uh, uh, you will put, uh, the pigeon in a new hole every time. ठीक है ना? But if, uh, what if we read one more character, means length of string becomes p. आपको इतना तो पता है ना कि अगर आपके पास, मिसाल, मिसाल के तौर पे यहाँ पे चार आपको स्टेट्स दिखाई दे रहे हैं तो इनके दरमियान में तीन एजेस होते हैं, तो नंबर ऑफ एजेस या number of alphabets to be traversed, uh, sorry, uh, to be read are always, uh, is always one less than the number of total number of states. अगर हम सिर्फ इस, uh, सीक्वेंस को कंसिडर करें तो अगर, अगर हमारे पास number of, uh, sorry length of string बढ़ जाए तो फिर क्या होगा? तो फिर अल्टीमेटली पिजन होल प्रिंसिपल ये कहता है कि इन सब में से ये जितने भी हैं, फिलहाल हमें चार नज़र आ रहे हैं, हो सकता है दरमियान में कुछ और भी हो, ठीक है, तो हमें इन सब में से किसी एक स्टेट को दूसरी दफ़ा ट्रावर्स करना पड़ेगा। वो स्टेट खुद ये वाली भी हो सकती है, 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 वो कोई भी हो सकती है, लेकिन आपको उसको दूसरी दफ़ा रीड करना पड़ेगा। It means अगर ये वाली हो रही है तो ये लूप होगा, और अगर ये वाली हो रही है तो देखें ये सर्किट बन रहा है। कोई जब भी आप किसी एक स्टेट पे थे और दोबारा घूम के वहाँ आ जाएं, या इस वाली पे थे और दोबारा घूम के वहाँ आ सकें, तो ये एक सर्किट बन जाता है। तो आप जब भी किसी स्टेट को रिपीट करेंगे सर्किट ज़रूर बनेगा या लूप ज़रूर बनेगा, ठीक है। जब भी आप किसी स्टेट को रिपीट करेंगे, और स्टेट को रिपीट करना उस वक्त कंपलसरी है जब नंबर, जब, अ, number of states less than हो किससे, लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग से, ठीक है। ये बात अगर आपको समझ में आ गई है तो हम आगे चलते हैं। तो we have to traverse a state twice resulting in a loop or circuit, ये मैं बात आपको बता, अ, बयान कर चुका हूं। So we conclude that to possibly avoid a loop <coughs> or circuit The length of string being read must be less than the total number of states, हम बात कर चुके हैं पिजन होल प्रिंसिपल के कॉन्टेक्स्ट में। दूसरे अल्फाज में अगर हम इसको ये कहना चाहें कि if the length of the string is equal to or greater than the total number of states, then surely there is a loop or circuit somewhere. Surely means that uh, there is at least one edge that is to be traversed. ठीक है, इस एज के जरिए आप यहाँ पे वापस आ सकते हैं। लूप तो ऐसा नहीं कोई एज ही नहीं होगा, this portion is non empty, कुछ ना कुछ तो रीड करके ही जाएंगे ना आप यहाँ पे। अब इससे हम एक स्टेप आगे चलते हैं, ठीक है। ये बात अगर आपको समझ में आ गई तो आप समझे आधा The Pumping Lemma आपका कवर हो चुका है, ठीक है। मैं रिपीट कर देता हूँ कि अगर हमारे पास टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स हैं and total number of states हैं मिसाल के तौर पे, और length of the string total number of states से कम है, तो फिर तो ये पॉसिबिलिटी है, ठीक है, ज़रूरी नहीं है लेकिन हम सिर्फ पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हैं इस केस में। फिर ये पॉसिबिलिटी है कि आप हर दफ़ा एक नई स्टेट को ट्रावर्स करेंगे। लेकिन अगर number of states equal to और ग्रेटर देन हो, sorry number of length of the string being read, ठीक है, is equal to और greater than the total number of states, तो फिर ये कंपलसरी है, फिर मजबूरी है, फिर ये श्योरली ऐसा होगा, डेफिनेटली होगा कि एक स्टेट को दो दफ़ा उस स्टेट पे जाया जाएगा, उसको ट्रावर्स कर लिया जाएगा, ठीक है। तो दो दफ़ा जब भी हम कहीं पे जाएंगे तो इसका मतलब यहाँ लूप बन रहा है। देखिए यहाँ पे हम थे पहले, दोबारा उधर आएंगे तो लूप बन जाएगा, अब इधर हैं, इधर जाएंगे तो ये वापस आके सर्किट बन जाएगा, तो यहाँ लूप बनेगा या सर्किट बनेगा ये तो श्योर है। अच्छा, अब हम देखें ये चार पॉसिबिलिटीज हैं हमारे पास, ये चार रेड एजेस का मतलब चार पॉसिबिलिटीज मैं शो कर रहा हूँ, और भी पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। हम सपोज कर रहे हैं, सिर्फ हम एक चीज़ को समझना चाह रहे हैं, कॉन्सेप्ट को, कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज इसमें हो सकती हैं। तो पहली पॉसिबिलिटी ये है कि इन चार एजेस में से मैं ये वाला एज कंसिडर कर रहा हूँ जिसका कलर ब्लू है, बाकी तीन रेड को मैंने इग्नोर कर दिया। अच्छा, जब भी ऐसी सिचुएशन होती है तो हम अपने स्ट्रिंग को हम कहते हैं जी तीन हिस्सों में मैं इसको स्प्लिट कर देता हूँ। अब हमने इन तीनों हिस्सों का बिहेवियर देखना है असल में, ठीक है ना, इसलिए मुख्तलिफ सूरतें आपके सामने पेश कर रहा हूँ। ये पहले से बता रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये तीन चार ही पॉसिबल एजेस थे, इनके अलावा कोई और एजेस नहीं बन सकते थे, नहीं, बस मैंने इन तीन चार के ज़रिए या इनमें से एक दो को आगे एज एन एग्जांपल आपके सामने पेश करके दो ये स्ट्रिंग को जो हम तोड़ते हैं तीन हिस्सों में, एक्स वाई और जी के अंदर, उसका बिहेवियर सिर्फ आपको मैंने बताना है, ठीक है, बस। तो अब कहते हैं कि अगर हम ये वाला एज कंसिडर करते हैं तो देखें अब इस लैंग्वेज, इसकी लैंग्वेज कौन सी हो सकती है, ये ऑटोमेटा किस लैंग्वेज को एक्सेप्ट कर सकता है। देखें ये ऑटोमेटा एक्सेप्ट करेगा मिनिमम, मिनिमम नंबर, यानी जो सबसे छोटा स्ट्रिंग होगा वो तो ये होगा कि अब यहाँ से रीड करते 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 आएंगे यहाँ पे, ये वो मिनिमम नंबर ऑफ, सॉरी वो मिनिमम लेंथ होगी उस स्ट्रिंग की जो कि एक्सेप्ट हो सकता है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, उसको हम नाम देते हैं एक्स का।
उसके बाद आप इस प्लस से कोई करेक्टर रीड करके वापस आएँ और फिर दोबारा उसी सीक्वेंस को फॉलो करते करते रीड करते करते दोबारा प्लस पे पहुंच सकते हैं। तो देखें ये ये वाला इस प्लस से वापस आके दोबारा इस प्लस पे जाना, इस प्लस से वापस आके दोबारा इस प्लस पे जाना, ये एक सर्किट क्रिएट कर रहा है, ठीक है। ये हमारा सर्किट वाला पोर्शन होगा वाई। हम हमेशा वाई को लूप या सर्किट वाला पोर्शन कंसिडर करते हैं दरमियान वाले को, ठीक है। तो we come up with a big circuit as after reaching the plus state once, आप एक दफ़ा प्लस स्टेट पे जब पहुंच गए हैं तो वो उस वक्त तक जो करेक्टर रीड हुए हैं उसको हम नाम देते हैं एक्स का, ठीक है। We go back to the minus state and come back to the plus state following the same sequence as you followed earlier. तो ये जो सर्किट बनेगा इसको हम नाम दे रहे हैं वाई का। इस केस में जेड वाला पोर्शन एम्प्टी है, ठीक है। तो एक्स क्या है? The smallest possible string that can be accepted, और वाई है the loop और the string, sorry और the circuit सब स्ट्रिंग और एम्प्टी। तो इससे ये पता चलता है कि ओरिजिनल स्ट्रिंग को आपने जो तीन हिस्सों में तोड़ा है, अब आप अब ये जो Automata है किस किस वर्ड को एक्सेप्ट कर सकता है, तो आप कहें जी ये सिर्फ एक्स को भी एक्सेप्ट कर सकता है और एक्स के बाद एक दफ़ा वाई आ जाए तब भी एक्सेप्ट कर सकता है। अच्छा, एक दफ़ा फिर वाई आ जाए तब भी जो स्ट्रिंग बनेगा वो भी इससे एक्सेप्ट हो सकता है। एक दफ़ा फिर वाई का सीक्वेंस रिपीट हो जाए तब भी ये प्लस स्टेट पे पहुंचेगा, तब भी ये एक्सेप्ट करेगा। एक दफ़ा फिर हो जाए तब भी, और ये इनफाइनाइटली ये जो लूप है और ये सॉरी सर्किट है ये रिपीट हो सकता है। तो इसको हम एक्स वाई पावर एन की फॉर्म में डिनोट कर सकते हैं कि एक्स तो एक दफ़ा आएगा ही आएगा, उसके बाद y can be, y can occur n number of times, it can इधर इसको आप ज़ीरो टाइम आइटरेट कर सकते हैं क्योंकि लूप या सर्किट ऑप्शनल होता है, ठीक है। तो one time, two time, three time and एक बहुत बड़ा नंबर भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन हमेशा इस पैटर्न के बाद ये प्लस स्टेट पे ही आ रहा है। तो अब इस लैंग्वेज के अंदर वो सारे वर्ड्स शामिल हैं जो एक्स वाई पावर एन की फॉर्म के हैं। जेड वाला पोर्शन इसके अंदर नहीं, आप जेड वाला इंक्लूड भी कर दें और जेड एम्प्टी है तो कोई इशू नहीं है इसमें। हमने सिर्फ जेड का ये बिहेवियर यहाँ पे सीखा है कि जेड में भी एम्प्टी, वाई एम्प्टी नहीं हो सकता क्योंकि जाहिर बात है वो सर्किट या लूप कम से कम किसी एक एज पे तो मुश्तमिल होता है, ठीक है। अगर वो लूप है तो एक एज तो होगा कम से कम उसके अंदर, और अगर वो सर्किट है तो दो एजेस होंगे, तो वाई वाला पोर्शन तो एम्प्टी नहीं हो सकता, ठीक है। जेड वाला पोर्शन देखिए एम्प्टी हो सकता है, एक्स वाला हो सकता है कि नहीं, हम यही असल में देखना चाह रहे हैं कि एक्स का बिहेवियर क्या है, तो हमें अंदाज़ा हो जाएगा थोड़ा सा। ये एक अगली मिसाल है कि आप थोड़ा सा अगर इसको चेंज कर दें कि अगर पहली वाली स्टेट ही माइनस के साथ प्लस स्टेट भी हो तो फिर तो फिर देखें लूप यहीं से बनना शुरू हो जाएगा, इधर ही से। पहली स्टेट पे है, एक्सेप्ट हो गया, और उसके बाद लूप, लूप शुरू होता है। जब भी लूप शुरू हो गया, सॉरी सर्किट शुरू हो गया, देखें यहाँ से गए फिर वापस आ गए इधर, तो this is a circuit. Circuit से पहले कुछ भी नहीं हो सकता, एम-, एम्प्टी स्ट्रिंग भी एक्सेप्ट हो सकता है। तो इसका मतलब लूप या सर्किट से पहले एम्प्टी और लूप या सर्किट के बाद भी एम्प्टी हो सकता है, क्योंकि अगर यहाँ पे आ जाएगा तो वो एक्सेप्ट तो नहीं होगा ना, एक्सेप्ट होने के लिए उसको वापस इधर आना पड़ेगा, ठीक है। तो वाई वाला पोर्शन तो किसी सूरत में एम्प्टी नहीं हो सकता, जेड वाला पोर्शन पिछली सूरत में एम्प्टी था, एक्स वाला नहीं था। अब इस सूरत में हमने देखा एक्स वाला पोर्शन भी एम्प्टी हो सकता है, और यही मैं आपको बताना चाह रहा हूं। अब ये जो आपके पास ऑटोमेटा है ये वाई पावर एन की तरह के, अ, स-, अ, सारे स्ट्रिंग्स को एक्सेप्ट करेगा, ठीक है। यानी y power n mean y power zero, it mean it will, uh, accept empty string. Y power one, ये सारे का सारा सीक्वेंस ये एक्सेप्ट हो जाएगा। अगर वाई पावर टू का मतलब है यही सीक्वेंस दूसरी दफ़ा भी, तीसरी दफ़ा भी, तो जितनी दफ़ा भी ये सीक्वेंस, सीक्वेंस चलेगा, अ, इसी लैंग्वेज के स्ट्रिंग्स जनरेट होते रहेंगे, वो इसी लैंग्वेज का पार्ट होंगे, ये कंफर्म होगा, क्योंकि ज़ाहिर बात है ये वाई को पूरा ट्रेड करने के बाद वो प्लस स्टेट पे ही पहुंचता है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं ताकि थोड़ा सा आपको आइडिया हो जाए कि ये ज़रूरी नहीं है कि एक्स और जेड हमेशा एम्प्टी रहें, क्योंकि अभी तक हमारी दोनों केसेस में, अ, एक्स तो चे-, एक दफ़ा एम्प्टी था, एक दफ़ा नहीं था, जेड एम्प्टी था, तो हमने एक एग्जांपल मैंने ये भी आपको दे रहा हूँ कि जेड एम्प्टी नहीं है। फॉर एग्जांपल आपकी प्लस स्टेट ये वाली थी, ठीक है। तो अब देखें, अ, पहले तो ये है X the smallest possible string. तो स-, स्मॉलेस्ट पॉसिबल स्ट्रिंग ये था कि आप इस सीधे सीधे पाथ को फॉलो करके यहाँ तक जाएं, ये सबसे, अ, कम वो स्ट्रिंग है जो, अ, एक्सेप्ट हो सकता है। हाँ, उसके बाद, उसके बाद ठीक है, उसके बाद क्या है कि लूप या सर्किट, तो देखें यहाँ से वापस आया और इस पाथ को फॉलो करते हुए वापस यहाँ पे, फिर वापस आया, पाथ को फॉलो करते हुए दोबारा यहाँ से, फिर वापस आया, पाथ को फॉलो करते हुए दोबारा यहाँ से, तो ये आपके पास वाई वाला पोर्शन हो गया। इस पोर्शन के बाद अच्छा बाज़ दफ़ा ये भी हो सकता है कि ये वाला, ये वाली स्टेट भी जो है प्लस स्टेट हो, तो आपको, अ, लूप के बाद भी कहीं जाना अलाउ हो, तो लूप के बाद आपको यहाँ जाना अलाउ है, ठीक है, तो वो आपका पोर्शन हो जाएगा, हो जाएगा जेड वाला पोर्शन, ठीक है। तो ये वाला पोर्शन आपका सारे का सारा एक्स वाला पोर्शन है, ये वाला पोर्शन आपके पास जेड वाला पोर्शन है। इस केस में ये एम्प्टी नहीं है, रिमेनिंग सब स्ट्रिंग आफ्टर the loop और, अ, सर्किट, और ये जो पूरा सर्किट है ये आपके पास वाई वाला पोर्शन है। अब देखें एक्स जेड एक्सेप्ट हो सकता है जिसमें वाई पावर ज़ीरो है, और एक्स को रीड करने के बाद एक दफ़ा वाई रीड किया और फिर जेड किया तो वाई पावर वन भी हो सकता है। ये सर्किट चूँकि इनफाइनाइट टाइम्स रिपीट हो सकता है इसलिए ये नंबर्स भी इनफाइनाइट हैं। तो X Y power N Z, Y की पावर जो भी लगाएंगे तो इससे जो भी स्ट्रिंग बनेगा वो इस लैंग्वेज का पार्ट होगा, ठीक है। ये एक, अ, अगर आप इस चीज़ को स-, स-, समझ गए तो अब समझें आपने Pumping Lemma समझ लिया सारे का सारा, आसान हो गया इंशाअल्लाह ताला। तो आ जाए Pumping Lemma की तरफ। ये वही चीज़ अब आ गई, आ, आ गई, आ गई मुख्तलिफ अंदाज में कि let L be any regular, regular language that has infinitely many words, so then there exist. अच्छा, ये इनफाइनाइटली का वर्ड इससे इस्तेमाल किया कि फाइनाइट लैंग्वेज तो नॉन रेगुलर हो ही नहीं सकती, तो नॉन रेगुलर अगर कोई लैंग्वेज फाइनाइट है तो उसको हमने चेक ही नहीं करना। हाँ, कोई लैंग्वेज इनफाइनाइट है तो हम Pumping Lemma के जरिए ये चेक करेंगे कि वो रेगुलर है कि नहीं। Pumping Lemma ये सेटिस्फाई करता है कि वो लैंग्वेज रेगुलर है। अगर Pumping Lemma satisfy नहीं हो रहा किसी लैंग्वेज के लिए तो इसका मतलब वो लैंग्वेज रेगुलर नहीं है, ठीक है। तो इसलिए इनफाइनाइटली तो इसमें होगा ही होगा, क्योंकि फाइनाइट लैंग्वेज तो वैसे ही रेगुलर है, उनको तो चेक करने की जरूरत ही नहीं है। तो let L be any regular language that has infinitely many words, then there exist some three substrings x, y and z, where y is not the null string, ये क्यों है पहले बता चुका हूं, such that all the strings of the form x, y power z for n is equal to 0, 1, 2, 3 are the words in this language. तो कहते हैं कि x और उसके बाद any power of y और उसके बाद z, इससे जितने भी वर्ड्स बनेंगे वो सारे के सारे इस लैंग्वेज का पार्ट होंगे। ये पीछे हम यही सारी डिस्कशन करके आए हैं पीछे चार पांच स्लाइड्स के अंदर, ठीक है। ये कोई ऐसी नई बात हमने नहीं की। और ये जो पोर्शन रिपीट हो रहा है इसको कहते हैं the pumped portion. इसको आप चाहें तो ज़ीरो टाइम करें, पंप करें, ठीक है, चाहे तो वन टाइम करें, पंप करें, two time, three time, four time, five time, जितनी दफ़ा मर्जी आप इसको कर लें, पंप कर लें, ठीक है। अच्छा, बाज़ दफ़ा ऐसे भी हो सकता है कि एक, अ, के अंदर दो तीन ज-, या उससे ज़्यादा लूप्स हों, हो सकता है जेड वाले पोर्शन के अंदर भी कोई लूप या सर्किट हो, तो उसका मसला नहीं है, हमें सिर्फ एक को कंसिडर करना है, चाहे इसको कंसिडर कर लें या चाहे इसको कंसिडर कर लें। लेकिन अमूमन हम जो सबसे पहला आता है डायग्राम में लेफ्ट मोस्ट, या अगर इधर से रीड करते हुए सबसे पहला, हम उसी को वाई कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ समझिएगा, जो लेफ्ट मोस्ट होगा पिक्चर के अंदर हम उसी को वाई कंसिडर करेंगे, ठीक है। ये वही बात कर रहे हैं। और वो, अ, यहाँ पर वन टाइम हुआ है, पंप हुआ है, तो आप उसको चाहें तो टू टाइम्स भी कर, पंप कर सकते हैं, three time, four time. One time करें तो उसको वाई कहेंगे, टू टाइम्स करेंगे उसको वाई पावर टू या टू वाइज कहेंगे। ये तो बड़ी सिंपल सी बात है। तो it doesn't matter that there is another circuit in the Z part और not, we just need to find only one circuit and then keep on pumping it, means inserting it any number of times. It can be 0, 1, 2, 3, any number of times, ठीक है। और इसको पंप करने के बाद जब आप स्ट्रे-, अ, फाइनल स्टेट पे जाएंगे तो जो स्ट्रिंग बनेगा वो इस लैंग्वेज का पार्ट होना चाहिए। अगर इस लैंग्वेज का पार्ट है, it means this is a regular language.
कोई काउंटर काउंटर एग्जांपल नहीं आनी चाहिए इसकी। अब एक एग्जांपल हम रन करके दे, आपको जो है ना सॉल्व करके बता देता हूँ। इसके अंदर भी मैंने थोड़ी सी स्लाइड्स के अंदर चेंजेस की है, ज़्यादा तो नहीं, थोड़ी सी, ठीक है, ताकि आप लोगों को ज़रा मजीद पिछले के मुकाबले में अच्छी तरह समझ में आ जाए। Consider language P that contains the strings that have an equal number of A's followed by an equal number of B's. इसको हमने नाम दिया था equal A B, sorry equal ordered का, ठीक है। तो इसको अगर हम रोस्टर फॉर्म में देखना चाहें तो ये है, ठीक है, सेट बिल्डर फॉर्म में देखना चाहें तो ये है, और सिंपली हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, this is not regular expression, हम पहले बात कर चुके हैं, ठीक है, पिछले से पिछले लेक्चर के अंदर, और सारे पॉसिबल स्ट्रिंग्स इसके ये वाले हैं। अब हमने ये देखना है कि ये लैंग्वेज रेगुलर है कि नहीं। अगर ये Pumping Lemma को सेटिस्फाई करेगी तो ये रेगुलर होगी, अगर नहीं करेगी तो नॉन रेगुलर होगी। हम इसको देख लेते हैं कि if this language is regular, suppose ये लैंग्वेज रेगुलर है जी, ठीक है जी, होगी, तो एक काम करते हैं, अगर ये रेगुलर है तो इसका मतलब इसका कोई फाइनाइट ऑटोमेटा भी होगा, then there must be some finite automata that accepts it, ठीक है जी। अच्छा, फाइनाइट ऑटोमेटा में नंबर ऑफ स्टेट्स होती हैं फाइनाइट, वो फाइनाइट नंबर आप अपनी तरफ से M L N A B C कुछ भी सपोज कर लो, मैं यहाँ पे सपोज कर रहा हूँ टेन। अब हमने एक Pumping Lemma के अंदर बात की थी कि number sorry the length of the string to be accepted must be greater than the total number of states. तो हमने कहा कि टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स हैं दस, तो हमें कोई ऐसा स्ट्रिंग इस लैंग्वेज का सपोज करना है जिसकी लेंथ टेन से ज़्यादा हो, चाहे इलेवन हो, ट्वेल्व हो, थर्टीन हो, फोर्टीन हो, फिफ्टीन हो, जितनी भी हो। इस केस में हमने एक एग्जांपल ले लिया ए नाइन बी नाइन, आप चाहें तो ए एट बी एट को चेक कर लें, ए सेवन बी सेवन को चेक कर लें, बस टोटल लेंथ उसकी दस से ज़्यादा हो, ठीक है। हुज लेंथ is eighteen, इसकी लेंथ एटीन है ए नाइन बी नाइन की, तो it is definitely greater than the number of states that is ten. अच्छा, जब नंबर ऑफ सॉरी जब लेंथ ऑफ स्ट्रिंग ज़्यादा होगी नंबर ऑफ स्टेट्स से, तो हमें पता है कि we have to traverse a state, at least one state twice. और जब हम ये करेंगे तो कोई सर्किट या लूप बन जाएगा। यही बात हमने कहा है कि अगर ऐसा होगा तो it is impossible that we visit a new state each time we need read a new character. क्यों ऐसा हो नहीं सकता कि हम के स्ट्रिंग की लेंथ ज़्यादा हो नंबर ऑफ स्टेट्स है और हम हर दफ़ा एक नई स्टेट पे जा रहे हो। भाई जैसे ही अब मैक्सिमम ये हो सकता है कि आप <clears throat> ने नो करेक्टर रीड किए तो दस स्टेट्स ट्रावर्स हो गई, अब दसवां करेक्टर रीड करेंगे तो जाहिर बात है वो किसी ना किसी दूसरी स्टेट पे जाएगा जिसको आपने पहले भी ट्रावर्स किया है। तो जब वहां पे आप पहुंच गए हैं तो इसका मतलब सर्किट बन गया है, ठीक है।
तो therefore at, uh, therefore at some point the path returns to a state that it has already visited. So even if it returns only once, we can say that the path contains a circuit in it. और हमें बस यही प्रूव करना है कि सर्किट है। सपोज यहाँ पे एक सर्किट आपको नजर आ रहा है, देखें यहाँ ये स्टेट नंबर सिक्स से सर्किट स्टार्ट हो रहा है, जा रहा है थ्री पे, फिर फोर पे, फिर फाइव पे, फिर सिक्स पे, और ये रिपीट हो सकता है, फिर थ्री पे, फिर four, five, six, three, four, five, six. तो ये सर्किट सिक्स से थ्री, फिर फोर, फिर फाइव और तो वापस सिक्स, ये रिपीट हो रहा है, ठीक है। अच्छा, और हमें पता है कि ये सर्किट बार बार चूँकि रिपीट हो सकता है, circuit can be repeated in finite number of times, और जितनी दफा भी ये रिपीट होगा, Pumping Lemma ये कहता है ये जो नया स्ट्रिंग बन रहा है बार बार पंप होने के बाद ये इसी लैंग्वेज का पार्ट होगा। तो हमने कहा कि ठीक है, हम पहले ये देखते हैं कि ये सर्किट वाला पोर्शन कौन सा है, ठीक है। सर्किट वाला पोर्शन ये है, ये सिक्स से थ्री, फिर फोर, ये फाइव, फिर सिक्स, ठीक है। और उसके बाद वाला पोर्शन है और कुछ उससे पहले वाला पोर्शन है। तो इस सिक्स तक पहुंचने से पहले वाला पोर्शन क्या है, ये एक ए, दो, तीन, चार और पाँच ए, ये हो गया हमारा X, A five A, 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 A और ए पावर फाइव ये हो गया हमारा एक्स। उसके बाद कुछ रिपीट होने वाला पोर्शन है three four five six means A A A A, तो ये ए फोर ये पोर्शन है रिपीट होने वाला। और उसके बाद जो भी है one two three four five six seven eight nine B's है, तो वो नाइन बीज आपका पोर्शन है जेड वाला पोर्शन। तो आप इस अपने स्ट्रिंग को एक्स वाई जी की फॉर्म में लिख सकते हैं। तो जब एक पोर्शन ऐसा है जो रिपीट हो सकता है और वो पोर्शन है वाई, तो it can, अगर इसको हम any number of time repeat करें और उसके बाद जो नया स्ट्रिंग बने तो वो भी इस लैंग्वेज का पार्ट होगा, अगर ये रेगुलर है तो। अगर वो इस लैंग्वेज का पार्ट नहीं है तो इसका मतलब ये फाइनाइट ऑटोमेटा इसके लिए नहीं है। तो जो हमने सपोज किया था कि इसका फाइनाइट ऑटोमेटा बन सकता है वो गलत था, फाइनाइट ऑटोमेटा इसका बन ही नहीं सकता। जब बन ही नहीं सकता तो ये लैंग्वेज रेगुलर भी नहीं होगी। ओरिजिनल स्ट्रिंग है X Y power N Z, जिसको हम ए पावर फाइव, ये एक्स वाला पोर्शन है, ये तो कंपलसरी है। उसके बाद लूप है, अगर आप चाहें तो इसको रहने भी दें और चाहें तो यहाँ तो एक, एक दफ़ा रिपीट हुआ है ए पावर फोर, और इसको एन नंबर ऑफ टाइम्स आप रिपीट कर सकते हैं इस पंप्ड पोर्शन को, ठीक है। और बी तो नाइन टाइम्स ही है हमारे पास, ठीक है। तो it will accept all the strings given the power of N. तो अगर एन पावर जीरो है फॉर एग्जाम्पल, तो ये क्या बनेगा, A five A four, sorry N power zero है तो ये होगा ही नहीं, तो ए, ए पावर फाइव और बी नाइन, ठीक है, जिसको हम फाइव एस और फिर नाइन बीज भी लिख सकते हैं। और अगर वन टाइम इसको हम करें पंप, If n is equal to one तो ए फाइव और फिर ए फोर, तो कुल मिला के ए नाइन हो गया और बी नाइन। और अगर आप इसको दो दफ़ा करें पंप तो फाइव, दो दफ़ा पंप करना है फोर और फिर फोर, तो इक्वल हो जाएगा थर्टीन बी नाइन। और इस थर्टीन वाले का पाथ शो किया गया है कि one two three four five ये एक्स वाला पार्ट हो गया, उसके बाद वाई वाला पार्ट दो दफ़ा रिपीट हुआ है ए ए ए ए ए ए ए ए, और उसके बाद जेड वाला पोर्शन जो है बी बी, और ये टोटल नाइन बीज हैं। तो ये सारे स्ट्रिंग, अ, इस ऑटोमेटा से बन सकते हैं और ये सारे स्ट्रिंग इस लैंग्वेज का पार्ट होने चाहिए। लेकिन ये लैंग्वेज जो ऊपर हमने दी हुई है कि number of A's are equal to number of B's, equal number of A's followed by equal number of B's, ये यहाँ भी वायलेट हो रहा है, यहाँ भी वायलेट हो रहा है, एक जगह पे सेटिस्फाई हो रहा है। तो हमें तो सिर्फ एक काउंटर एग्जांपल चाहिए, हमारे पास तो दो काउंटर एग्जांपल्स आ गई हैं। ठीक है, जब एक चीज भी, एक काउंटर एग्जांपल भी मिल जाए तो हमें पता चल गया कि ये फाइनाइट ऑटोमेटा जो वर्ड्स बना सकता है, ठीक है, इसके वाले भी बना लिया इसने, लेकिन इसके अलावा औरों को भी एक्सेप्ट कर रहा है जो इस लैंग्वेज का पार्ट नहीं है। तो इसका मतलब ये ऑटोमेटा जो हमने सपोज किया था ये इस लैंग्वेज का हो ही नहीं सकता। और हमने कोई स्पेसिफिक ऑटोमेटा नहीं, एक जनरल ऑटोमेटा कहा था, तो इन जनरली हम ये कह सकते हैं कि इसका कोई ऑटोमेटा नहीं बन सकता। ठीक है, तो इस वजह से चूँकि कॉन्ट्रडिक्शन आ गई है तो ये लैंग्वेज रेगुलर नहीं है। ठीक है, क्योंकि इसने Pumping Lemma को सेटिस्फाई नहीं किया। सेटिस्फाई करने का मतलब ये था कि जो नए वर्ड्स बन रहे थे वो सारे के सारे इस लैंग्वेज का पार्ट होते। A four B nine A N B N को बिल्कुल भी, अ, वो नहीं कर रहा, मैच नहीं कर रहा। ठीक है, ये कर रहा है ए नाइन बी नाइन, लेकिन हमें तो एक काउंटर एग्जाम्पल चाहिए, वो काफ़ी है हमारे लिए। ठीक है, अब एक और एक्स्ट्रा बात कर रहा है कि, अ, हम देख सकते हैं कि बाज़ दफ़ा एक से ज़्यादा सर्किट भी हो सकते हैं। ठीक है ना, जैसे यहाँ पे देखें नाइन है, नाइन से टेन पे गए, फिर नाइन पे आए, फिर टेन पे गए, फिर नाइन पे आए, फिर टेन पे गए, फिर नाइन पे आए। तो इसका मतलब ये भी इनफाइनाइट टाइम्स रिपीट हो सकता है। तो ये ए नाइन बी नाइन के अलावा बी इलेवन बी जो है वो एक्सेप्ट कर सकता है, और ये भी इस लैंग्वेज का पार्ट नहीं है। ए नाइन तो यहाँ तक आ गया, उसके बाद एक दफ़ा और ये यहाँ पे च-, चलाए लूप, तो ये नहीं कर सकते। इसका मतलब एक लूप यहाँ पे, एक लूप यहाँ पे भी चल सकता है। तो this contradiction means that this machine, uh, that the machine that ex-, accepts exactly the words of P does not exist. So P is non-regular. और हमें पता है कि लूप्स दो हैं, तो, अ, ये जो, अ, मशीन हमने सपोज की थी ये इस तरह के वर्ड्स बना सकती है कि पहले पांच एज तो कंपलसरी होंगे, फिर चार A's any number of time repeat हो सकते हैं, फिर एक दो तीन बीज होंगे, और उसके बाद ये two B's any number of times क्योंकि लूप है रिपीट हो सकते हैं। ठीक है ना, और इस, ए, एक सर्किट का होना ज़रूरी है, ज़्यादा भी हो सकते हैं, इस केस में दो थे, ये एक अल-, अलग से बात है, एक्स्ट्रा बात है। क्वेश्चन हमारा यहाँ पे ख़त्म हो चुका है पीछे। ठीक है ना, ये हम बात कर रहे हैं। Example two, बाज़ क्वेश्चन इस तौर पे भी आ सकते हैं कि ये जो मशीन है आपकी, ये एक इनफाइनाइट लैंग्वेज एक्सेप्ट करती है और इसके अंदर ये छः स्टेट्स हैं। तो आपको एक हम एक वर्ड देते हैं जिसकी लेंथ है एट, तो length of the string is greater than than total number of states. तो पंपिंग लेमा को इस्तेमाल करके बताएं कि ये रेगुलर है। इस्तेमाल हम कैसे कर, करेंगे, हम इसको वर्ड को हम, हमें इतना पता है कि सर्किट ज़रूर बनेगा। क्यों? क्योंकि number sorry length of string is greater than the total number of states. ठीक है, अब जब हमारे पास एक पोर्शन ऐसा आएगा जो कि सर्किट या लूप बन रहा है, तो हम उस लूप को कई दफ़ा रन करके देखेंगे, कई दफ़ा पंप करके देखेंगे। हर दफ़ा पंप करने के बाद जो नया स्ट्रिंग बन रहा है वो इसी लैंग्वेज का पार्ट होना चाहिए। ठीक है, तो हम देख लेते हैं। The word B B B A B A B A consist of more than six states, so that its path will include a circuit definitely according to the pumping lemma. तो वो हमने ये कर दिया। The path that the word generates can be decomposed into three states. ये पाथ हमारे पास क्या था, देखें B B B A B B B A and then B A B A. तो देखें B B B A sorry B B B A फिर बी ए बी ए। ठीक है, तो हमारे पास जो लूप है वो यहाँ पे शुरू हो रहा है। ठीक है, ये ये एक बी, ये एक्स वाला पोर्शन है सॉरी, और इसके बाद लूप शुरू हो रहा है बी बी ए और उसके बाद बी ए बी ए। आप चाहें तो लूप यहाँ से भी शुरू कर सकते हैं कि बी बी ये पोर्शन है, फिर बी ए बी ये लूप वाला पोर्शन है, ठीक है, और फिर ए बी ए। तो इसको आप मुख्तलिफ अंदाज में डील कर सकते हैं। बहरहाल एक अंदाज में भी अगर हमने इसको शो कर लिया तो ये है हमारे पास एक्स वाला पोर्शन बी, उसके बाद हमारे पास होंगे बी बी ए तीन बीज और उसके बाद बी ए बी ए चार बीज इस केस में। अच्छा, ये तो हो गया एक्स वाई और जी। अब हम ये कह रहे हैं कि वाई को चूंकि लूप है और सर्किट है, तो बी बी ए को मैं एक दफ़ा मज़ीद अगर रिपीट करूं तब भी इसी लैंग्वेज का वर्ड बनना चाहिए। तो हम उसका पाथ क्या होगा, उसका पाथ ये होगा दो वाइस के लिए कि बी एक्स हो गया, फिर एक वाई बी बी ए, फिर एक और वाई बी बी ए, फिर B A B A B A B sorry B A B A. ठीक है, और इसी तरह अगर आप तीन वाइस को करें, चार वाइस को करें या वाई की कोई भी पावर करें, वो सब के सब एंड हो रहे हैं सिक्स पर ही, सार, यानी सारे के सारे एक्सेप्ट हो रहे हैं। तो जब सारे के सारे इससे एक्सेप्ट हो रहे हैं, सारे के सारे इस लैंग्वेज का पार्ट हैं, ठीक है, तो जो इस ऑटोमेटा के ज़रिए हमें तो बताई हुई है, तो इसका मतलब ये पंपिंग पंपिंग लेमा को सेटिस्फाई कर रहा है। अच्छा, Pumping lemma का जो वर्जन वन है ना, इसके अंदर कुछ मैथमेटिकल कमियां मौजूद हैं, यानी वो एक्सप्लिसिटली हमें पता तो है लेकिन वो, वो एज अ स्टेटमेंट लिखा नहीं हुआ, और उसके ना लिखे होने की वजह से क्या नुकसान हो सकता है वो हम अभी देखेंगे, ठीक है। और फिर हम उसका वर्जन टू पेश करेंगे कि हम जिन चीज़ों का वैसे ही ख्याल रखते हैं, अगर हम उसको थ्योरम का पार्ट बना के लिख दें तो ज़रा ज़्यादा आसानी नहीं हो जाएगी, ताकि कन्फ्यूजन से बच सकें। वो कन्फ्यूजन किस तरह की हो सकती है वो आप एग्जाम्पल नंबर थ्री के अंदर देखें। आपको एक क्वेश्चन दिया गया कि show that the language palindrome is non regular, और साथ बताया गया कि remember that it is a non regular language. तो ये तो पक्का है कि ये नॉन रेगुलर है, इसका फाइनाइट ऑटोमेटा नहीं बनना है, ठीक है। तो ऐसा फाइनाइट ऑटोमेटा मत बनाइएगा जो Pumping Lemma को सेटिस्फाई कर जाए, क्योंकि Pumping Lemma को सेटिस्फाई करने का मतलब यह है कि जो सपोज किया था कि ऐसा फाइनाइट ऑटोमेटा है और उसके बाद जो नए वर्ड्स बन रहे हैं वो भी इस उसी फाइनाइट ऑटोमेटा के भी हैं और लैंग्वेज के भी हैं, तो इसका मतलब फाइनाइट ऑटोमेटा इस लैंग्वेज का है, तो ये ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो हमने कहा जी ठीक है, कोई स्ट्रिंग सपोज करते हैं ए बी ए, और हम इसको तीन पोर्शन में करते हैं स्प्लिट। ये वाला पोर्शन हो जाएगा एक्स, ये वाला पोर्शन वाई, ये वाला पोर्शन जेड। तो if palindrome is regular, अगर ये पैलिंड्रोम रेगुलर है तो इसको Pumping Lemma को सेटिस्फाई करना पड़ेगा, यानी एक्स फिर वाई पावर एन और फिर जेड, इसको सेटिस्फाई करना पड़ेगा। एक काउंटर एग्जांपल भी मिल गई तो ये नॉन रेगुलर हो जाएगा। हमने कहा जी ठीक है, हम एक्स वाई और जेड है, इसमें वाई को पंप करके देख लेते हैं बारी बारी। तो वाई को हमने ज़ीरो टाइम किया पंप तो ए ए आ गया, वन टाइम किया pump, two times, three times, four times, और हर दफ़ा पंप करने के बाद जो चीज़ हमारे पास आ रही है ये इसी लैंग्वेज का पार्ट है, ये तो पैलिंड्रोम है और ये वाकई पैलिंड्रोम्स हैं। There is no contradiction, कोई भी काउंटर एग्जांपल नहीं मिल रही। आप आगे चले जाएं कोई भी काउंटर एग्जांपल नहीं मिलेगी। Every new string is also palindrome. तो ये तो Pumping Lemma का वर्जन वन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो पैलिंड्रोम मस्ट बी रेगुलर, लेकिन we we are given that it is not regular. तो इसका मतलब Pumping Lemma कंप्लीट नहीं है। अब मैं आपको ये Pumping Lemma दिखाता हूँ जो हमने पहले लिखा हुआ है, ताकि आपको पता चल जाए इसके अंदर क्या मिसिंग है। हमने लिखा है कि let L be any regular language that has infinite many words, or in other word that L be any infinite language, then there must exist some three strings x, y, z where y is not the null string, such that all the strings of the form x, y power n z for n is equal to 0, 1, 2, 3 all words of L. इसके अंदर हमने कहीं भी ये कंडीशन नहीं लगाई जो हम इसके सेकंड वाले पोर्शन के अंदर लगा रहे हैं, सेकंड वाले वर्जन के अंदर, और वो कंडीशन ये वाली है।
हमें पता है कि जेड वाला पोर्शन एम्प्टी हो सकता है, तो असल तो जो पोर्शन है एक्स और वाई है, तो इनकी length it must not exceed the total number of states. ये हमने लिखा नहीं था, हमें समझ थी इसकी, लेकिन हम अगर उसको एक थ्योरम का पार्ट नहीं बनाते हैं तो हमें इस तरह की कंफ्यूजन पेश आ सकती हैं जो पीछे पेश आई। तो हमने कहा हम उन्हीं को थ्योरम को कंप्लीट कर देते हैं, जो मैथमेटिकल एक डेफिशिएंसी थी वो एक लाइन हम उसके अंदर पुट कर देते हैं, तो अब हमारा थ्योरम कंप्लीट हो जाएगा। तो let L be an infinite language accepted by a finite automaton with n states, then for all words, say word is W, ठीक है, that is in L, that have more than n letters, यानी, uh, total length of string is more than the total number of states of the finite automata, ठीक है। Then, uh, आप उसको तीन हिस्सों में बांट सकते हैं, एक्स वाई जेड में, वाई नल नहीं हो सकता, और एक्स और वाई की जो टोटल लेंथ है ये एन से ज़्यादा नहीं हो सकती है, ठीक है। अगर ये कंडीशन है तो इसको पंप करने के बाद जो नए वर्ड्स बनेंगे वो सारे के सारे इस लैंग्वेज का पार्ट होने चाहिए। एक भी कॉन्ट्रडिक्शन आ जाए तो समझो ये रेगुलर नहीं है। तो थ्योरम वही वाला है, सिर्फ ये वाला पोर्शन हमने अब यहाँ पे एक्सप्लिसिटली मेंशन कर दिया है ताकि हमसे गलती के इम्कानात कम हो जाएं, ठीक है। क्योंकि ज़ाहिर बात है मैथ्स में, अ, हम एजम्पशंस पे तो चलते नहीं हैं, मैथ्स में तो हमें जो लगी बंदी चीज़ है उसके ऊपर काम करना पड़ता है। तो उस थ्योरम के अंदर चूँकि वैसे तो हमें समझ थी कि ये चीज़ है, लेकिन अगर आप उसको मैथमेटिकली थ्योरम का पार्ट नहीं बनाएंगे तो उस तरह के प्रॉब्लम आ सकते हैं किसी को नहीं, वो तो थ्योरम का पार्ट ही नहीं था, तो मैंने तो इन जनरल, अ, जो एग्जांपल मैं ले सकता था मैंने ली और वो सेटिस्फाई हो गई, तो फिर कंफ्यूजन हो जाएगी। तो इनफैक्ट हम, अ, चूँकि बहुत से ऑथर्स ने उसको मेंशन किया है, अ, उस फॉर्म को मेंशन किया Pumping Lemma के बहुत सी बुक्स के अंदर, इसीलिए बुक के ऑथर ने एक बहुत अच्छी बात ये कही है कि पहले उसी वर्जन को जो बहुत से ऑथर्स ने अपनी बुक के अंदर मेंशन किया है, अ, उसको लेके बताया कि वो उस पर मसला ऐसा सच इस तरह नहीं है, वो Pumping Lemma ठीक है, लेकिन कुछ मैथमेटिकल कमियां हैं उसमें, तो जिसको मैं कंप्लीट कर रहा हूँ ताकि आप अगर किसी किताब में वो वाला वर्जन पढ़ें तो आपको पता हो कि ऑथर ने अगर उसके अंदर किसी लाइन का इजाफा किया है तो वो किस वजह से किया है, ठीक है। अब आप आगे चलें। Show that the language palindrome is non-regular, और remember that it is non-regular. अभी तो हम ये कह कर आए थे कि ये, ये लैंग्वेज रेगुलर बन रही थी Pumping Lemma के वर्जन वन से, लेकिन वो जो हमने कमी थी वो पूरी कर ली। तो अब हम इसको कैसे प्रूफ करेंगे? अ, अब ये वाला पोर्शन मैंने बहुत आसान किया आपके लिए, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत भी लगी है, उसको देखिएगा गौर से।
अच्छा जी, पैलिंड्रोम नॉन रेगुलर है, हम कहते हैं छोड़ो जी, मैं इस बात को नहीं मानता, प्रूव बाय कॉन्ट्रडिक्शन करता हूँ। I contradict this statement. L regular है, और चूँकि पैलिंड्रोम जो है वह इनफाइनाइट लैंग्वेज है, तो Pumping Lemma इनफाइनाइट लैंग्वेज ही पे काम करता है, तो ठीक है। अच्छा, मैंने सपोज किया कि जी एन नॉन रेगुलर नहीं है बल्कि रेगुलर है, यानी इसका कोई ना कोई फाइनाइट ऑटोमेटा बन रहा है, ठीक है। तो उसमें नंबर ऑफ स्टेट्स, मिसाल के तौर पे एम नंबर ऑफ स्टेट्स हैं, ये उसके फाइनाइट ऑटोमेटा के अंदर। अब हमें एक ऐसा स्ट्रिंग उठाना है कि जिस स्ट्रिंग की लेंथ जो, जो इस लैंग्वेज का पार्ट भी हो, कौन सी लैंग्वेज का, पैलिंड्रोम की लैंग्वेज का, ठीक है, लैंग्वेज का पार्ट हो और उसकी लेंथ नंबर ऑफ स्टेट से ज़्यादा हो, ताकि हमें कोई लूप या सर्किट मिल सके। तो हमने कहा जी हम एक ऐसा स्ट्रिंग उठाते हैं, अपनी मर्जी से कोई भी उठाना है तो हम ये उठा लेते हैं, A M B M B M A M, ये एक पैलिंड्रोम है, ठीक है। पहले कुछ नंबर ऑफ एज हैं, फिर उतने नंबर ऑफ बीज हैं, फिर इसी का रिवर्स, यानी उतने नंबर ऑफ बीज और फिर उतने नंबर ऑफ एज, तो एक पैलिंड्रोम है। और इसकी लेंथ जाहिर बात है एम से ज़्यादा है, क्यों? इस टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स है एम, इस पूरे स्ट्रिंग की लेंथ कितनी है, देखो एम एज हैं, फिर एम बीज हैं, फिर एम बीज हैं, फिर एम एज है, तो फोर एम है, तो फोर टाइम्स ग्रेटर है, तो it will do. अच्छा, अब Pumping Lemma में हमें यह पता है, देखिए ये जो हमने मैथमेटिकल एक चीज़ लिखी थी कि length of x plus length of y does not exceed n, तो length of x and length of y is less than equal to m, it must not be greater than m, it must be less than equal to m, ठीक है। और and y can not be empty, so y is greater than equal to one, ये तो हमें पता है। अब देखिए चार एम है, ठीक है, पहले ए पावर एम था, यानी एम ए को एम टाइम लिखा है हमने, फिर बी को एम टाइम्स लिखा, फिर बी को एम टाइम्स लिखा, फिर ए को एम टाइम्स लिखा, ये लिखा ना A M B M B M A M. इसका मतलब यही होता है कि ए को एम टाइम्स लिखा, फिर बी को एम टाइम्स लिखा, फिर बी को एम टाइम्स लिखा, फिर ए को एम टाइम्स लिखा। तो यही बात यहाँ पे बताई गई है कि ए को एम टाइम्स लिखा है यहाँ तक, फिर बी को एम टाइम्स लिखा है, फिर बी को एम टाइम्स लिखा है, फिर ए को एम टाइम्स लिखा है। अब हमें पता है कि एम से कम होने चाहिए एक्स और वाई की लेंथ, तो हमने कहा जी एक्स और वाई मिलकर एम, एम की लेंथ यहाँ पे एक है, एम से कम ही बनता है कुछ, तो जो एम की लेंथ बच गई है एक्स और वाई में शामिल नहीं हुई वो, और उसके बाद जो कुछ है ये सब का सब, सब हो गया जेड में।
अच्छा, अब ये वाई के अंदर कितने एज हैं, कहते हैं हमें नहीं पता कितने एज हैं, लेकिन वाई चूंकि एम्प्टी नहीं हो सकता है इसलिए कम से कम एक ए तो होगा, तो इट, ये जो इसकी पावर है ये ज़ीरो नहीं हो सकती, वन तो हो सकती है, वो एटलीस्ट एक चीज़ तो होगी जो रिपीट हो रही हो, अगर वो लूप है, अगर वो सर्किट है तो कम से कम दो होगी, ठीक है, ये हमें पता है। अब इसी, इसी मैथ्स को आगे लेके चलते हैं, ठीक है, कि अगर हमने इसको तीन पोर्शन में डिवाइड कर लिया है और वो जो मैथमेटिकल पोर्शन पिछले Pumping Lemma के अंदर मिसिंग था वो हमने यहाँ इंक्लूड कर लिया है, वो अपनी मर्जी से इसके जोड़े नहीं लेंगे, हम इस हिसाब से इसके जोड़े लेंगे, ठीक है, कि एक्स और वाई की लेंथ एम की टोटल लेंथ से कम होगी, ठीक है। तो ये एम एस थे, तो हमने कहा कि एम से कम होंगे, कितने कम है हमें नहीं पता, ठीक है। और उसके बाद जो बच गया सब जेड है, और वाई के अंदर कुछ ना कुछ तो ज़रूर होगा, एक्स वाला खाली भी हो सकता था, नहीं भी हो सकता, उसका हमें कोई मसला नहीं, वाई वाला खाली नहीं हो सकता। अब जब ये तीन हिस्सों में डिवाइड हो गया, एक्स वाई और जी, तो हम अब वाई वाले पोर्शन को जितनी दफ़ा भी पंप करेंगे तो जो नया वर्ड बनेगा वो भी इस लैंग्वेज का पार्ट होना चाहिए। हमने कहा कि इस वाई को हम पंप करना पड़ेगा। From the Pumping Lemma this y can be pumped zero one two three infinite number of times. तो हम इन सब नंबर में से कोई एक नंबर सपोज करते हैं, उसको चेक कर लेते हैं। हमने कहा जी सपोज वाई इज टू, तो हम इस वाई को दो दफ़ा लिखेंगे, तो हमने कहा इस वाई को हम दो दफ़ा लिखते हैं, ठीक है। ये देखें यहाँ पे कहता है एक्स वाई और जी, तो हमने कहा जी कि एक्स वाई पावर टू है तो वाई को दो दफ़ा लिखा। तो अब देखें अब टोटल स्ट्रिंग की लेंथ क्या हो गई। देखें बी वाले को हमने नहीं छेड़ा वो एम ही है, इस बी वाले को हमने नहीं छेड़ा वो एम ही है, इस ए वाले को हमने नहीं छेड़ा, ये लेंथ इस पोर्शन की एम ही है। लेकिन यहाँ पे देखें एक वाई का इजाफा हुआ है, और हमने ये पहले कहा था कि y is, uh, any number of A's से के नंबर ऑफ एज, तो इसका मतलब अगर पहले ये लेंथ एम थी तो अब लेंथ एम प्लस के है, क्योंकि के नंबर ऑफ एज का इजाफा हो गया। और अगर वाई थ्री टाइम्स होता तो एम प्लस टू के हो जाता, ठीक है। तो अब ये जो नया स्ट्रिंग बना है ये असल में क्या बना है, A power M plus K, B M, B M और ए पावर एम। हमें पता है कि के is not empty, अगर के is equal to zero होगा तो ये तो पहले वाला स्ट्रिंग बन जाएगा, लेकिन हमें पता है के is at least one, यानी एक लिस्ट एक ए तो होगा, ठीक है। तो ये जो नया वर्ड बना है ये इस लैंग्वेज का पार्ट होना चाहिए, लेकिन ये लैंग्वेज का पार्ट है कि नहीं, हम, हमें तो यहाँ से पता चला Pumping Lemma से कि होना चाहिए, लेकिन हमें पता है कि पैलिंड्रोम में ये एक्सेप्टेबल नहीं है। एक्सेप्टेबल क्यों नहीं है कि भाई ये के एम्प्टी नहीं है, तो इसका मतलब वो सिमेट्री ख़राब हो गई है। एक ए तो कम से कम एक्स्ट्रा है इस तरफ, तो पैलिंड्रोम में तो जो इस तरफ है उसी का रिवर्स इस तरफ होना चाहिए। यहाँ तो एक, एक कम से कम एक है, उससे ज़्यादा है, तो इसका मतलब ये वाला स्ट्रिंग जो बनेगा Pumping Lemma के बाद, कम से एक दफ़ा हमने इसको किया, पंप किया, वो इस लैंग्वेज का पार्ट नहीं है। Pumping Lemma कह रहा है तो कंट्राडिक्शन हो गया। जब कंट्राडिक्शन हो गया, हमारी अजम्पशन ये कि ये लैंग्वेज रेगुलर है, ये गलत है, ये नॉन रेगुलर लैंग्वेज है, ठीक है, it is not a regular language, ठीक है। अच्छा, इसी चीज़ को आप एक दूसरी तरह से भी कर सकते हो प्रूव। ये हमने इन जनरल किया था, एम की फॉर्म में किया था, प्रूव किया था। आपके बुक के ऑथर ने कहा ये एम एल ये जनरल को छोड़ो, मेरी तो सीधी सीधी आदत है, मैं एक नंबर सपोज करता हूँ और उसके मुताबिक लेके चलता हूँ। हमने कहा ठीक है जी, आप बता दें इसका प्रूफ कैसे है। कहते जी मेरा प्रूफ इस फॉर्म में कि show that the language palindrome is not regular. मैं कहा जी ठीक है, देख लेते हैं। कहते हैं पहले तो मैं उसी हिसाब से कॉन्ट्राडिक्ट करूंगा जी, ये तो लैंग्वेज रेगुलर है, रेगुलर है, इसका कोई फाइनाइट ऑटोमेटा हाँ जी, और मेरा जो फाइनाइट ऑटोमेटा उसमें सेवेंटी सेवन इंटीजर्स है। अब आप ऐसा स्ट्रिंग लो जिसके लेंथ सेवेंटी सेवन से ज़्यादा हो, तो मैंने कहा जी ये मेरे पास एक ऐसा स्ट्रिंग है ए एटी बी और फिर ए एटी, जिसमें सिमेट्री भी है, इसका मतलब ये इस लैंग्वेज का पार्ट है पैलिंड्रोम का, ठीक है। और इसकी लेंथ भी कितने एटी और एटी वन सिक्सटी और ये वन वन सिक्सटी वन है, सेवेंटी सेवन से बहुत ज़्यादा है। इसको चेक कर लो Pumping Lemma के जरिए। हमने कहा जी अभी चेक करके देख लेते हैं। हमने कहा कि देखें ये जो मैथमेटिकल पोर्शन था ये बड़ी हेल्प कर रहा है हमारी कि एक्स और वाई की मिलाकर लेंथ सेवेंटी सेवन से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अब हमें पता है कि ए एटी बी और ए एटी है, ए एटी है, फिर एक बी है, फिर एटी एज है, ठीक है। एक्स वाई की लेंथ मिला के सेवेंटी सेवन से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो अगर हम मैक्सिमम भी सपोज करें तो सेवेंटी सेवन है, तो तीन एज फिर भी बचते हैं जो कि जेड वाले पोर्शन के अंदर जा रहे हैं, ठीक है। और हमें पता है कि वाई वाला पोर्शन एम्प्टी नहीं हो सकता, कम से कम एक, यानी के की पावर कम से कम वन तो होगी, एक ए तो होगा। और अगर एक्स वाला पोर्शन खाली हो तो ये मैक्सिमम के की पावर सेवेंटी सेवन हो सकती है, उससे ज़्यादा नहीं हो सकती, ठीक है। तो हमें तो पता चल गया ये एक्स है, ये वाई है, ये जी है, तो हम इसको पंप करके देख लेते हैं, ठीक है। हम इसको टू टाइम्स पंप करके देख लेते हैं, ठीक है। पहले ये देखें यहाँ पे ये लेंथ है एटी, इस ए इस वाई को अगर हम एक दफ़ा और रिपीट कर दें, यहाँ पे एक और दफ़ा इसको हम पंप कर दें तो एस की तादाद बढ़ जाएगी अस्सी से। एक दफ़ा और वाई को हमने रिपीट कर दिया तो कम से कम एक ए तो वाई के अंदर है ना, और ज़्यादा से ज़्यादा सेवेंटी सेवन है। ज़ीरो तो नहीं है ना ए, तो एक ए तो है, तो अस्सी से तो ज़्यादा हो जाएगी, कम से कम एटी वन तो हो जाएगी। अब कितनी ज़्यादा होगी हमें नहीं पता, लेकिन कम से कम अस्सी से ज़्यादा हो जाएगी। तो अब पंप होने के बाद जो नया स्ट्रिंग बना है वो ऐसा बना है कि there are more than eighty A's then B and then there are eighty A's. इसमें सिमेट्री तो नहीं है। Pumping Lemma यह कह रहा है कि ये वाला भी इस लैंग्वेज का हिस्सा होना चाहिए, लेकिन हमें पता है ये इस लैंग्वेज का हिस्सा नहीं है। इसका मतलब कॉन्ट्रडिक्शन अकर हो गई, Pumping Lemma को सेटिस्फाई नहीं कर पाया, हमारी सपोजिशन रॉन्ग थी, ये लैंग्वेज रेगुलर नहीं है भाई, ये नॉन रेगुलर लैंग्वेज है। तो आसान सा प्रूफ है, ठीक है, बहुत आसान सा। ये आप इसको तीन चार दफ़ा देखेंगे ना इंशाल्लाह ताला आपको चीज़ समझ में आना शुरू हो जाएगी। देखो पहली गो के अंदर ज़रूरी नहीं है आपको हर चीज़ हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाए, कोई बहुत अलामा फहामा हो सकता है जिसको समझ में आ जाए, तो आप इसको बार बार रिपीट करके आपको इसको ज़रूर देखना पड़ेगा। आज की आखिरी example, show that the language prime does not satisfy the pumping lemma, और in other words it is non regular. हमने कहा जी ठीक है, पहले हम इसका नाम ले लेते हैं, लैंग्वेज प्राइम को हम एल का ही नाम देते हैं, सिंपली पूरा पूरा प्राइम लिखना बड़ा मसला है। तो A power P where P is a prime number, तो वो पी पावर टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, फाइव भी हो सकता है, सेवन भी हो सकता है, नाइन नहीं हो सकता, इलेवन हो सकता है, इस तरह। तो assume for contradiction that L is a regular language. हम कहते हैं जी छोड़ें, सपोज मैं आपकी बात को मानता ही नहीं हूँ, एल रेगुलर है, जब एल रेगुलर है तो उसका कोई ना कोई वो भी होगा, फाइनाइट ऑटोमेटा भी होगा, वो फाइनाइट ऑटोमेटा है तो नंबर ऑफ स्टेट्स फाइनाइट होंगी। तो मैंने कहा जी मे-, मेरे ऑटोमेटा के अंदर कोई प्राइम नंबर आपको बताता हूँ, थ्री फोर्टी फाइव एक, एक प्राइम नंबर है, sorry, sorry, total number of state three forty five है, ठीक है, थ्री फोर्टी फाइव प्राइम नंबर नहीं है, याद रखिएगा। नंबर ऑफ स्टेट्स तो कुछ भी हो सकती हैं, कोई भी फाइनाइट नंबर आपको सपोज करना है। अब आपको इस लैंग्वेज का एक ऐसा वर्ड लेना है जिसकी लेंथ थ्री फोर्टी फाइव से ज़्यादा हो, और वो ज़ाहिर है इस लैंग्वेज का पार्ट है तो उसकी लेंथ प्राइम ही होगी, ये प्राइम नंबर होना ज़रूरी है। नंबर ऑफ स्टेट्स को का प्राइम होना ज़रूरी नहीं है, स्ट्रिंग की लेंथ का लैंग्वेज की डेफिनेशन को सेटिस्फाई करना ज़रूरी है। तो हमने कहा जी वो थ्री फोर्टी फाइव है तो ज़्यादा आगे नहीं जाते, थ्री फोर्टी सेवन लेंथ ले लेते हैं। तो थ्री फोर्टी सेवन एक, एक जो है ना प्राइम नंबर है और ये लेंथ थ्री फोर्टी फाइव से ज़्यादा भी है। हमने कहा जी बहुत अच्छी बात है, हमने तो यही चेक करना है ना असल में कि ये Pumping Lemma को सेटिस्फाई करता है कि नहीं करता है। अच्छा मज़े की बात यह यहाँ पे सिर्फ ए ही है, बी का तो नामो निशान ही नहीं है। तो ये असल में एक ये पूरी की पूरी सीरीज़ है हर स्ट्रिंग इसका, ठीक है। तो इसको हमने तीन हिस्सों में करना था डिवाइड, तो हमने इसको तीन हिस्सों में कर दिया डिवाइड, एक्स वाई और जी में। और म-, मज़े की बात है हर पोर्शन में एक्स ए, ए ही है क्योंकि एक ही अल्फ़ाबेट स्ट्रिंग है इसके अंदर। अच्छा हमें यह पता है कि एक्स और वाई की जो टोटल लेंथ है ये थ्री फोर्टी फाइव से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तो it is maximum three forty five, ठीक है, उससे कम ज़्यादा हो सकती है।
जितनी भी है 345 मैक्सिमम लिमिट है। अब वो जितने भी हैं उसके बाद सारे जेड के अंदर है, और वाई जो है वो एम्प्टी नहीं हो सकता, हमें पता है, ठीक है। तो वाई कम से कम एक तो होगा और मैक्सिमम 345 हो सकते हैं। अब एक्स वाई जी हो गया जी, ए ये है 347 एज। Pumping Lemma ये कहता है कि इस पोर्शन को, जो वाई वाला पोर्शन है, इसको मैं जितनी दफ़ा भी रिपीट करूं, तो जब भी मैं इसको जितनी दफ़ा भी रिपीट करूं तो उसके बाद जो नया स्ट्रिंग बन रहा है वो भी इसी लैंग्वेज का होना चाहिए, वो भी प्राइम ही होना चाहिए। अगर वो कंपोजिट हो गया मिसाल के तौर पे तो Pumping Lemma सेटिस्फाई नहीं हो रहा है। तो मैंने ये चेक करना है कि अगर मैं इसको किसी नंबर ऑफ टाइम्स रिपीट करूं, पंप करूं वाई को, तो क्या कंपोजिट नंबर तो नहीं बन जाता। और कोई एक काउंटर एग्जांपल भी आपके लिए काफ़ी है। अब देखिए, अगर इसको आप बड़ा इजी ले लेंगे ना तो आपको बड़ा टाइम लगेगा इसको सॉल्व करने में। तो हम शुरू इसे कैसे, हमें पता है we can pump it any number of time, 0 1 2 3 4 5 6 100 200 time. हम इसको 348 टाइम्स इसको पंप कर रहे हैं और इसकी वजह आपको अगली स्लाइड के अंदर पता चलेगा हम इसको 348 टाइम्स क्यों पंप कर रहे हैं, क्योंकि हमारा आंसर ही आ जाएगा बिल्कुल, ठीक है ना। तो हम इसको 348 टाइम्स कर रहे हैं पंप। जब इस वाई वाले पोर्शन को 348 टाइम्स हम पंप करेंगे तो इसका मतलब ये होगा एक्स वाला पोर्शन तो अपनी जगह पे, वाई वाले पोर्शन में भी कुछ ए थे, ठीक है, और वो वाई वाला पोर्शन जो है ये 348 टाइम्स पंप हो रहा है, और उसके बाद जेड वाला पोर्शन था। ओरिजिनल अगर आप देखें तो ये था, कुछ एक्स, एक्स के अंदर कुछ एस थे, वाई के अंदर कुछ एस थे और जेड के अंदर कुछ एस थे, ठीक है। तो ये वाई के अंदर जो एस थे ये 348 टाइम्स पंप हुए, ठीक है। तो ये जो भी है ये 348 टाइम्स आएगा, ये जो भी है, ये ए पावर 1 है, 2 है, 3 है, और ए की पावर 1 से 345 तक हो सकती है। ये जो भी नंबर है हमें नहीं पता एग्जैक्ट कौन सा है, तो एटलीस्ट एक ए तो है जो 348 टाइम्स पंप हो रहा है। अच्छा, अब ये सारे एज है ना, तो इनकी तरतीब आगे पीछे करने से स्ट्रिंग में फ़र्क नहीं आएगा। ये वाला ए अगर हम यहाँ ले जाएं, ये यहाँ ले जाएं, तो स्ट्रिंग के अंदर फ़र्क नहीं आता है, क्योंकि ए सारे आइडेंटिकल होते हैं। तो हम एक काम करते हैं, 348 को स्प्लिट करते हैं दो पोर्शन में, y power 1 and y power 347, तो ये मिलके 348 ही हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसमें कोई इशू नहीं है। और हम इस, इस ये जो इसको हमने स्प्लिट किया 348 को दो पोर्शन में, 1 प्लस 347, तो 1 वाले को इधर रख दिया, 347 को रख दिया। स्ट्रिंग पर फ़र्क इसलिए नहीं आया कि एज है सारे, तो ये पोर्शन आगे पीछे अगर जा भी रहे हैं तो स्ट्रिंग के अंदर फ़र्क नहीं आ रहा है, टोटल नंबर ऑफ स्ट्रिंग्स उतने ही रहेंगे, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ एज उतने ही रहेंगे, सॉरी स्ट्रिंग्स नहीं।
अच्छा, अगर हम इस सूरत में इसको ले आए हैं तो अगर आप गौर से देखें तो एक्स वाई जी, तो एक्स वाई जी असल में तो हमारे पास ओरिजिनल स्ट्रिंग था। देखें ए एक्स वाई जी आपके पास ओरिजिनल स्ट्रिंग था ए पावर थ्री फोर्टी सेवन, तो एक्स वाई जी ये असल में ए पावर थ्री फोर्टी सेवन है, तो आप इसको इस पूरे पोर्शन को सब्सटीट्यूट कर देंगे ए पावर थ्री फोर्टी सेवन से, और ये वाला जो पोर्शन है वाई पावर थ्री फोर्टी सेवन ये अपनी जगह पे रहेगा। ठीक है, आपको तो पता नहीं ना एग्जैक्टली ये ए हैं कितने। हाँ, आपको पता है ए, ये जो वाई है ये ए पावर के है, के is something one two three up to three forty five, लेकिन ये एक आर्बिट्रेरी नंबर है के, तो आप इसको उसी फॉर्म में लिख दें कि जी ये हमें नहीं पता कितने एज हैं, ये के टाइम्स एज हैं, और वो के वन से थ्री फोर्टी फाइव तक कुछ भी हो सकता है, बस वो कोई भी नंबर है वो दैट इज़ के, ज़ीरो नहीं है बाहर लिए, वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री फोर्टी फाइव हो सकता है, कोई एक नंबर है, ये टोटल जितने थे आप उसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं। अच्छा, अगर आप इसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं तो अगर आप इसको कंबाइन कर दें, क्योंकि देखें बेस एक जैसी हो तो पावर्स ऐड हो जाती हैं, तो ये के into three forty seven, three forty seven के प्लस थ्री फोर्टी सेवन, तो क्या बन जाएगा three forty seven plus three forty seven के। अब एक स्टेप में आपका सोल्यूशन आ रहा है, वो क्या कि थ्री फोर्टी सेवन दोनों से कॉमन ले रहे हैं और वन प्लस के आ जाए। अब देखें प्राइम नंबर तो वो होता है जो, जो यानी वन और उसके अपने अलावा उसका कोई फैक्टर नहीं होता। ठीक है, अब यहाँ ए कितने टाइम्स आ रहा है, three forty seven into something, और वो के चूंकि ज़ीरो नहीं है, तो अगर के ज़ीरो होता तो one three forty seven one the three forty seven, तो ए पावर थ्री फोर्टी सेवन, तो वो तो एक प्राइम ही था। लेकिन ये के हमारे पास वन भी, अ, कम से कम वन तो है, तो अगर वन है तो क्या हो जाएगा वन प्लस वन टू, तो three forty seven into two, anything multiply by two that is a composite number. और अगर ये के थ्री हो जाए, सॉरी के की वैल्यू टू हो जाए तो two plus one three, anything multiply by three it is a composite number. अगर ये फोर हो जाए तो एनीथिंग मल्टीप्लाई बाय फोर और फाइव और सिक्स, तो ये नंबर अगर के चूंकि ज़ीरो नहीं है, ज़ीरो के अलावा कुछ भी हो जाए, वन से थ्री फोर्टी फाइव तक कोई नंबर भी आप यहाँ अगर पुट कर दें और उसमें वन ऐड कर दें और उसको थ्री फोर्टी सेवन से मल्टीप्लाई कर दें तो वो एक कंपोजिट नंबर ही आएगा, क्योंकि उसका एक फैक्टर थ्री फोर्टी सेवन होगा। ठीक है, तो ये आंसर हमारे पास प्राइम नंबर नहीं होगा। तो पंप करने के बाद हमारे पास एक कंपोजिट नंबर आ रहा है जो इस लैंग्वेज का हिस्सा बन रहा है, अ, बनना चाहिए।
प्राइम लैंग्वेज का, लेकिन हमें पता है कि प्राइम के अंदर कंपोजिट तो आ नहीं सकता। इसका मतलब कि हमने जो पंप किया है और उसके बाद जो नया वर्ड बना है वो इस लैंग्वेज का नहीं है। तो ये पंप तो हमने किया था इस ऑटोमेटा को, तो ये ऑटोमेटा असल में इस लैंग्वेज का नहीं है, प्राइम का नहीं है, हमारी सपोजिशन रॉन्ग थी। ये सॉल्व, ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, ठीक है ना। ये बड़ी छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, टेक्निकल क्वेश्चन हैं, और इसमें आपको अपना प्रूफ वाला पोर्शन जो आपने डिस्क्रीट मैथ्स में पढ़ा है उसको दोबारा से जो है ना थोड़ा सा रिवाइज करना पड़ता है, ठीक है। ये ऐसा ही है जैसे आप के पास कोई एन एफ ए है, नॉन डिटर्मिनिस्टिक फाइनाइट Automata, और आपको कहा गया जी आप आ, हमें ये बताओ कि ये स्ट्रिंग एक्सेप्ट करता है कि नहीं करता, तो उसमें तो मल्टीपल पाथ्स होते हैं, पाथ डिटर्मिनिस्टिक नहीं होता है। आप एक पाथ को ट्राई करते हैं नहीं मिलता है, ओहो चलो दूसरा पाथ होगा, दोबारा से शुरू करते हैं जी, एक का तो दूसरा यहाँ पे निकल रहा था, इसको ट्राई करते हैं नहीं हो रहा, अच्छा तीसरा पार्ट ट्राई किया, ओह ये हो गया जी, ठीक है। तो आपको ज़ाहिर बात है दो तीन तरफ से चल के कहीं आपको फिर पता चलता है। तो प्रूफ्स भी जो होते हैं ना ये नॉन डिटर्मिनिस्टिक होते हैं इन नेचर, कि आप एक चीज़ को ट्राई करते हैं एक तरह हो गई ठीक नहीं हुई, अच्छा दूसरी तरह से मैं ट्राई कर लूँ, अच्छा इसको मैं इस अप्रोच से करूँगा तो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। आपने देखा हर क्वेश्चन के अंदर हमने एक अलग सी अप्रोच लड़ाई। हमारे पास प्राइम का क्वेश्चन था तो हमने ये कोशिश की कि हम उसकी पावर को कंपोजिट कर दें ताकि कॉन्ट्रडिक्शन आ जाए, ठीक है। उसके अंदर हम हमें सिंपल चीज़ से काम नहीं चलना था। पैलिंड्रोम था तो हमारी सिर्फ एक कोशिश थी कि हम उसकी सिमेट्री को तोड़ दें, वो हमने उसकी सिमेट्री को यहाँ पे तोड़ दिया, ठीक है। A power N B power N के अंदर ये था कि ये तो खैर पैलिंड्रोम ही था, ए पावर एन और बी पावर एन के अंदर ये था कि हम उसको ये, ये, ये बता दें कि ए पावर एन और बी पावर एन के अलावा भी एक्सेप्ट कर रहा है, इस पैटर्न पे नहीं है, तो हमने उसको बता दिया। तो हमें प्रूफ के अंदर सिर्फ ये बताना है कि जिस पैटर्न की चीज़ उसने दी है ना, पंप होने के बाद जो स्ट्रिंग आ रहा है वो इस लैंग्वेज का नहीं है, बस इन शॉर्ट, ठीक है। मैं दोबारा से रिपीट करता हूँ ये स्टेप्स। पहला स्टेप भी, सपोज कोई ऑटोमेटा है और उसके इतने नंबर ऑफ स्टेट्स हैं, ठीक है, ऐसा स्ट्रिंग लें जिसके नंबर ऑफ स्टेट्स ज़्यादा हों, सही हो गया जी। उसके बाद उसको तोड़ें इस तरह कि जो एक्स और वाई की लेंथ है ये टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स से ज़्यादा ना हो, ठीक है जी, ये भी हो गया। उसके बाद उसको पंप करें, और यहाँ आपकी इंटेलिजेंस होगी कि आप उसको जब पंप कर रहे हैं तो अब आपका मोटिव क्या है। इस सूरत में हमारा मोटिव यह था कि हम ए और बी की पावर को जो है ना डिफरेंट दिखा दें, वो हमने दिखा दिया, बात ख़त्म हो गई, ठीक है। हमारे पास पैलिंड्रोम के अंदर यह था कि हम उसकी सिमेट्री को अलग अलग दिखा दें, तो ये देखिए हमने उसकी सिमेट्री को तोड़ दिया कि जी यहाँ पर एम के साथ कुछ के भी ऐड हो रहा है, तो जितने एज हैं उतने बाद में उतने ही एज पहले नहीं है, तो इसका मतलब ये वाला लैंग्वेज पैलिंड्रोम नहीं है। Pumping Lemma कहता है, और हमें पता है कि नहीं है, गिवन लैंग्वेज की डेफिनेशन इसको एक्सेप्ट नहीं करती, कॉन्ट्राडिक्शन है, ये नहीं हो सकता है, ठीक है। दूसरे एग्जांपल के अंदर भी हमने यही देखा था, सिमेट्री तोड़ दी थी, ठीक है। एग्जांपल वही थी, उसको दूसरे तरीके से किया गया था प्रूफ। आपकी बुक में ये चीज़ प्रूफ थी, बुक में राइटिंग में बड़ा मुश्किल था तो मैंने उसको ज़रा मैथमेटिकली बता दिया, ठीक है। और प्राइम के अंदर यह था कि आपको लास्ट स्टेप, देखिए पहले वाला स्टेप सेम है। पहला तो ये कि आपको नहीं नहीं कुछ है है तो उसके इतनी स्टेट्स हैं, इतनी स्टेट है तो एक ऐसा नंबर जो states total number of state से बड़ा है वो हमें सपोज करना है, ठीक है जी। उसके बाद हमने उसको तोड़ना इस तरह से है कि एक्स वाई की length total number of state से ज़्यादा, ये वाला स्टेप तो सब तक कॉमन है। उसके बाद आगे आपने उसको कितनी दफ़ा पंप करना है, ठीक है, और पंप करने के बाद आपने उसकी ओरिजिनल लैंग्वेज से उसको कैसे डेविएट होता हुआ दिखाना है कि ओरिजिनल लैंग्वेज तो है प्राइम की और नंबर हमारे पास बन रहा है a multiple of something, और multiple of something is always a composite number, it is not a prime, ठीक है। तो बात हो गई। तो आपके पास असल जो फिक्र करने की बात है वो लास्ट स्टेप है, पहले तीन स्टेप तो एक जैसे हैं, ठीक है। मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ ये स्टेप्स, ठीक है ना। पहला स्टेप आपको ये प्रूफ बाय कॉन्ट्रडिक्शन होंगे, ठीक है, अमूमन, ठीक है। आपको आ, पहला स्टेप है कॉन्ट्रडिक्शन स्टेप, कॉन्ट्रडिक्शन। दूसरा स्टेप आपको टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स बतानी है, ठीक है, फाइनाइट नंबर ऑफ स्टेट्स, ठीक है। तीसरा स्टेप आपको एक ऐसा नंबर सपोज करना है जिस, सॉरी ऐसा स्ट्रिंग जिसकी लेंथ, स्ट्रिंग डब्ल्यू है फॉर एग्जांपल, जिसकी लेंथ ग्रेटर देन होगी, ग्रेटर देन और equal to number of states से, से नंबर ऑफ स्टेट्स की लेंथ है एन है या एम है जो भी है, ठीक है। फिर चौथा आपको एक्स वाई और जेड के अंदर अपने स्ट्रिंग को तोड़ना है, इस तरह से तोड़ना है कि एक्स और वाई की लेंथ मिलकर नंबर ऑफ स्टेट्स की लेंथ से ज़्यादा ना हो और वाई वाला पोर्शन एम्प्टी ना हो, खाली ना हो, ठीक है। लास्ट स्टेप उसको आपने पंप करना है और पंप करने के बाद, और पंप इतनी इंटेलिजेंटली कोई नंबर उसका करना है सेलेक्ट कि पंप करने के बाद जो नया स्ट्रिंग बन रहा है, आपने ये प्रूव करना है कि वो इस लैंग्वेज को सेटिस्फाई नहीं कर रहा। जब सेटिस्फाई नहीं कर रहा तो हम जो समझ रहे थे कि ये ऑटोमेटा उसी का है, पंपिंग के बाद भी वही लैंग्वेज बनेगी, वो तो बनी नहीं, हमारी सपोजिशन रॉन्ग थी, इसका कोई ऑटोमेटा नहीं बन सकता। अब ऑटोमेटा नहीं बन सकता है तो इसकी रेगुलर एक्सप्रेशन भी नहीं बन सकती, रेगुलर एक्सप्रेशन भी नहीं बन सकती है, तो अल्टीमेटली ये Non-Regular Language है। तो आपको जो सारे का सारा दिमाग इस्तेमाल करना है ना, वो ये जगह है, बाकी ये जगह तो बिल्कुल एक जैसी है, सारे एक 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 जैसा मेथड है, ठीक है ना। उम्मीद है आप लोगों को अब पिछली दफ़ा के मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा समझ में आया होगा। नहीं समझ आया तो वो कोई बात नहीं, इसको वक्त दो, बुक थोड़ी सी पढ़ो, ठीक है, बुक बहुत फ़ायदा देगी इसमें, ठीक है ना। थोड़ा वक्त निकालो अपने लिए, अपने लिए वक्त निकालो, इस स्लाइड्स को देखो बार बार, ठीक है, इसको मैथमेटिकली खुद सॉल्व करो, ठीक है ना। और हम भी एग्जाम के अंदर कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं देंगे, ठीक है, हमें भी अब स्टूडेंट के जो है ना वो माइंड का अंदाज़ा हो रहा होता है, ठीक है ना। तो आप कोशिश करो जिस हद तक बेहतरीन मेहनत कर सकते हो करो। इंशाअल्लाह ताला अगले वीक के अंदर असाइनमेंट और एक क्विज़ भी होगा इंशाअल्लाह ताला। टाइम उसके लिए मैं आपको दे दूंगा इंशाअल्लाह ताला, या इसी वीक के एंड में मैं अनाउंस कर दूंगा, तो अगले वीक तक मैं के एंड तक मैं इंशाअल्लाह आपको छः सात आठ दिन इंशाअल्लाह ताला उसके लिए दे दूंगा। क्विज़ तो हमारा पहले ही हो जाएगा, आप लोग तैयारी शुरू कर दें, ठीक है ना। आपको टॉपिक वगैरह मैं अनाउंस कर दूंगा जल्दी इंशाअल्लाह ताला। और इस चीज़ को देख लेंगे, जो तीन चार एग्जांपल्स आज की मैं की हैं, इसको कम से कम तीन दफ़ा खुद सॉल्व करें, कम से कम तीन दफ़ा खुद। उसके बाद कोई इशू होता है तो मुझसे पूछें, उम्मीद है उसके बाद कोई इशू होगा ही नहीं इंशाअल्लाह ताला, ठीक है। मैंने पहले भी रिवाइज़ कर दिया, आज भी रिवाइज़ कर दिया, स्लाइड्स भी चेंज कर दी हैं, और एक एक चीज़ जो राइटिंग में थी बुक में वो मैथमेटिकली डायग्राम की फॉर्म में भी बता दिया है, अब मसला होना नहीं चाहिए, ठीक है ना। तो ये बुक के पेजेस हैं, ये रीडिंग असाइनमेंट है, इसको ज़रूर पढ़ें, ठीक है ना। वो इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छे तरीके से चीज़ें समझ में आ जाएंगी इंशाअल्लाह आपको, ठीक है बच्चों। ख्याल रखिए अपना, अल्लाह हाफिज़।